नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आप क्रिस्टल के बारे में समझेंगे, क्योंकि इसके पहले हमने जो एक पार्ट बनाया था क्रिस्टल के बारे में, तो उसमें मैं साथ साथ में जो है आपके कुछ माइंडसेट और ह्यूमन सिस्टम के बारे में बताता हूँ। तो ये इससे आप घबराइए नहीं, क्योंकि हर अच्छी चीज़ें आपको कहीं ना कहीं इंटरनल ही मिलेंगी। आपको लगता है कि बहुत स्मार्ट तरीके से हम शॉर्टकट केवल देखकर हमको वही चीज़ें बताया जाए, तो ऐसा नहीं। आप बहुत जैसे मान लीजिए हर एक कंपोनेंट के बारे में जानेंगे, हर कंपोनेंट मिलकर ही इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को कंप्लीट करता है, और हर एक कंपोनेंट का जो पूरा फंक्शन आप समझेंगे तभी ये जो आपको शॉर्टकट देखना पड़ता है कि हमको कोई बता दे कोई कंपोनेंट ख़राब है या ये है, हम निकल जाएं, तो एक वीकनेस आपका रह जाता है। इसलिए अपने वीकनेस को हटाने के लिए हमने जो है ये सारे लैंग्वेज जितने इंग्लिश में हार्ड थे हम वो इजी करने का प्रयास कर रहा हूँ। और बार बार ये जो एक लैंग्वेज होता है, जैसे आपने पल्स के बारे में हम आपको बताए थे कि अगर पल्स देखना है तो सबसे इजी ऑप्शन है इसको समझ लें, क्योंकि इससे आपके पूरे बॉडी की सिस्टम को जो पल्स रेट होता है वो मालूम हो जाएगा। तो अब ये पल्स के बाद जो बातें आई यहाँ पे, ये आया क्रिस्टल का। क्रिस्टल का क्या हुआ, क्रिस्टल एक ओसिलेशन का काम करता है। तो ये जैसे हमारा धड़कन है ओसिलेटर, तो ओसिलेटर को लेकर हम एक एक कंपेयर कंपेयर करते हैं, क्योंकि हमारे सिस्टम भी कुछ इस तरीके से बन बनते हैं कि आप देखेंगे, कल्पना करेंगे, जैसे हमारा रोबोट है तो देखिए सारा इंसान की एक्टिविटी को उसमें इलेक्ट्रॉनिक रूप में कन्वर्ट किया जा रहा है। आने वाले सिस्टम में आप सबसे ज़्यादा उसी चीज़ को देखेंगे जो टेक्नोलॉजी होगी। तो इसमें आप एक एक कंपोनेंट के बारे में जानेंगे तो आपको काफ़ी इजी कहीं भी दिखेगा, किसी भी कंपनी का कोई भी सर्किट हो तो उस जगह पे जब ये क्रिस्टल दिखेगा तो इसके बारे में जब पूरी जानकारी होगी तो इस, इसके अकॉर्डिंग आप उसके फॉल्ट को या कोई चीज़ नया बनाने के लिए आपका माइंडसेट, कभी-कभी ये क्वेश्चन होता है कि आपके कुछ इंटरनल चलता रहता है, ये कैसे काम करता होगा, इसको कैसे जाने, तो वो कहीं ना कहीं जब आप सारी वीडियो को पूरा देखेंगे तो उसमें आपको कहीं ना कहीं आपके आंसर का, सॉरी क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। तो इसलिए हमारे बातों पे इतना मत गंभीरता लीजिए, क्योंकि कभी-कभी कुछ मान लीजिए ज़्यादा निकल गया तो उसमें जो अच्छा बात हो उसे आप निकाल लें, बाकी को अवॉइड कर दें। क्योंकि जैसे देखिए हमारा मूंगफली का छिलका हुआ या बादाम का, तो जब फोड़ते हैं तो ऊपर वाला कभी हम ध्यान नहीं देते उसके छिलके पे, उसके इंटरनल का निकाल लेते हैं। तो इसी तरीके से जो भी <laughs> वीडियो बन रहा है तो उसमें आप अपने, मैं मेरा प्रयास है कि इजी हो जाए। देखिए चलिए हम आपको बताते हैं इसके बारे में।
ये देखिए क्रिस्टल, क्रिस्टल क्या है कि आपको दो तरीके से बताएंगे इसमें। क्रिस्टल एक ओसिलेटर का काम करता है। ओसिलेटर में आप देखते होंगे, ओसिलेटर एक इंग्लिश शब्द है, हिंदी में उसे दोलन बोलते हैं। दोलन मतलब जब आप कोई फ्रिक्वेंसी, फ्रिक्वेंसी को भी जो है हिंदी में आवृत्ति कहते हैं। आप देखते होंगे जब इस समय, या आप सुने होंगे कि ये किस आवृत्ति का आदमी है, तो, तो हमको आवृत्ति और प्रावृत्ति ये सब चीज़ें जो है हिंदी में तो समझ में आती है, इंग्लिश में जब उसे कहा जाता है तो वो अलग हो जाता है। तो जब तक उस किसी चीज़ के बारे में कोई बताए ना, तब तक ये चीज़ें क्लियर नहीं होती। तो इसलिए हम उसकी कंपेयर करते हैं ह्यूमन बॉडी से। तो यहाँ पर चलिए आपको बताते हैं कि ये जो हमारा ओसिलेटर है, आप कोई धागे से कोई चीज़ लटकाइए, उसमें चाहे गेंदा हो या कुछ हो, तो आप उसे कांस्टेंट छोड़ दें, लेकिन आप उसी गेंदे को धागे से जो लटका हुआ है उसे आप यहाँ खींच लें। जो खींचे हैं फिर आप जब छोड़ देंगे यहाँ से, तो ये क्या होगा कि एक बार यहाँ जा, जाएगा यहाँ पे, फिर यहाँ से घूमेगा, फिर यहाँ बीच में, क्योंकि ये जो है एक स्पीड है जो कि ऊपर ले जाएगी। फिर ऊपर से जब नीचे की तरफ ही आएगा तो यहाँ पे स्लो होगा, तो स्लो होगा तो फिर यहाँ से जो गति वहाँ मिली है फिर ये यहाँ तक जाएगा, फिर ये दोलन गति जो है यानी हमेशा ये चलता रहेगा। तो एक फ्रिक्वेंसी, और फ्रिक्वेंसी किसे कहते हैं कि जो बार बार उस चीज़ को दोहराए वही फ्रिक्वेंसी होती है। इसलिए हमने जो है अपने माइंडसेट को कैसे किसी फिक्स फ्रिक्वेंसी पे उसे जनरेट करें, इसलिए हम उस समय आपको ये बता रहे थे। थोड़ा टॉपिक लंबा हो जाता तो थोड़ा जल्दी में जब हो जाते हैं तो क्लियर नहीं हो पाता कि एक साथ क्या-क्या बता दें, लेकिन आप थोड़ा-थोड़ा सुनते रहिए, बहुत कुछ आपको ज्ञान मिल जाएगा, आपको कहीं नोट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपके दिमाग में एकदम फिट हो जाएगा। देखिए फ्रिक्वेंसी पहले हम क्लियर कर दें। देखिए कोई भी माइंडसेट से आप काम करते हैं किसी एक पे, अगर थोड़ा ये करेंगे, थोड़ा वो करेंगे, थोड़ा ये करेंगे, थोड़ा वो करेंगे, तो उस पर कहीं पे जो है फिक्स आप पहुंचेंगे नहीं। लेकिन जब पर्टिकुलर किसी एक एरिया पे किसी एक चीज़ पे आप फोकस करते हैं, जैसे ये एक हमारा क्यों बनाया गया, ये एक स्टेबल फ्रिक्वेंसी, फिक्स फ्रिक्वेंसी पे काम करने के लिए इसे बनाया गया। इसमें कोई कम ज़्यादा नहीं है। अगर ये हंड्रेड हर्ट्ज़ का है या हंड्रेड मेगा हर्ट्ज़ का है तो इतना रहेगा, न कम न ज़्यादा, एक फिक्स फ्रिक्वेंसी पे सबको काम कराया जाता है। तो इसी प्रकार हमारे माइंडसेट भी होते हैं कि जब हम किसी फ्रिक्वेंसी को जनरेट करते हैं तो उसी के अकॉर्डिंग हमको सारी सूचनाएं मिलती रहती हैं। तो देखिए यहाँ पे ये जो इसके इंटरनल फंक्शन होता है, इसका इंटरनल डायग्राम ये है, जो कि आर एल सी, ये जो एक है आर एल सी सर्किट, आप देखे होंगे इंटरनल। हम ज़्यादा इंटरनल नहीं ले जाएंगे क्योंकि आपको ज़रूरत भी नहीं है, केवल इसके काम के बारे में जानें, क्योंकि इंटरनल घूमने से कोई फ़ायदा नहीं है। जिसने बनाया है बनाया है, इसको फिक्स इसके काम को देखिए। जैसे मान लीजिए इसमें अगर कहीं शॉर्टिंग होता है, जैसे हमारा ये पी एफ शॉर्ट हो गया या लीक हो गया, तो यहाँ पे जो कंटिन्यूटी मिलेगी आपको लीकेज की मिलेगी। अगर ये जो है यहाँ पे कोई रजिस्टेंस नहीं मिल रहा है तो हमारा क्रिस्टल ओके है। इसे समझें, क्योंकि इसी तरीके से जब हमारा ये काम करता है, पहले काम के बारे में जब जो आपको बताए हैं कि अगर ये हम पहले क्लियर करते हैं, दूसरे टॉपिक पे चले जाते हैं। हम आपसे बताए हैं कि माइंड कभी-कभी घूम जाता है, तो उसे आप अपने अनुसार उसमें से अच्छा निकाल लीजिएगा, बाकी को रिजेक्ट कर दीजिएगा। देखिए ये जो है जब दोलन गति जो हमारी होती है, ये इसी तरीके से जब आप लटकाएंगे और यहाँ से यहाँ जाएंगे तो एक साइकिल बनता है। और एक साइकिल कब बनेगा कि जब एक बार यहाँ से यहाँ आएगा तो ये आधी साइकिल हुई, लेकिन जब यहाँ पे पूरा जाके और फिर आएगा तो ये जो पूरी साइकिल बनती है यहाँ पे इस तरीके से ऐसी, जो जैसा कि हमने अगले वीडियो में आपको दिखाया था ऑसिलोस्कोप में कि इसके जो फ्रिक्वेंसी होती है ग्राफ, ये जो है इसी तरीके से होती है। एक जैसे साइन वेव साइकिल होता है उसी के अनुसार ये होता है। तो इसमें क्या है कि इंटरनल इसका काम करता है, वो तो जब अपने फंक्शन में होगा, अपना जब वर्क करेगा तो इसका जो ग्राफ बनेगा इस तरीके से बनेगा। लेकिन हमको समझने के लिए आपको दिखा दें कि एक तो ये मेथड है, दूसरा एक है कि स्प्रिंग के तरीके से आप यहाँ कोई स्प्रिंग लगाएं, जैसे यहाँ पे स्प्रिंग लगा है और ये किसी छोटे कोई गोल सा चीज़ जैसे गेंदा हुआ हम उसमें लटका दें। अब इसमें जो हमारा वाइब्रेशन है, ये, ये जो इसमें एक हमारा जो जैसे खींचते हैं और फिर अपने तरफ खींचता है, तो ये क्या है कि जब आप ऐसे कांस्टेंट इसको पकड़ें और इसको ज़रा सा नीचे की तरफ खींच दें और खींच के यहाँ से जैसे आप छोड़ेंगे तो ये क्या होगा, गेंदा एक बार ऊपर जाएगा, एक बार नीचे जाएगा, एक बार ऊपर जाएगा, एक बार नीचे जाएगा। तो ये कंटिन्यू ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे जाएगा। तो इसमें जो ग्राफ बनते हैं ये हमारा जैसे मान लीजिए यहाँ से हमने इसको खींचा और छोड़ा, तो जब आप छोड़ दिए तो ये स्प्रिंग में एक वाइब्रेशन क्रिएट होगा जिससे ये मूवमेंट करेगा। जितना आप खींचे हैं, जो जिसमें उस ऊर्जा लगी है, ताकत जितना वो फिक्स हो गया है, उसमें आस्ते आस्ते जब तक वो ऊर्जा रहेगी तब तक ये करता रहेगा, करता रहेगा, करता रहेगा, फिर कांस्टेंट एक स्थिति आएगी कि यह जाके यहाँ पे स्टॉप हो जाएगा। तो इसमें क्या है कि जब ये ग्राफ अब किसी चीज़ को अगर हमको फिक्स देखना होगा तो बार बार कोई चीज़ एक करता है तो हमको एक सेकंड में देखना पड़ेगा कि एक सेकंड में कितना बार यहाँ पे गया। तो इसीलिए इसके जो कैलकुलेशन होते हैं एक सेकंड में, जैसे हमारी साइकिल यहाँ पे एक सेकंड में अगर एक बार यहाँ से यहाँ तक पूरा किया
तो हो गया हमारा एक हर्ट्स। इसी तरीके से यहाँ से अगर यहाँ तक हमारी दो साइकिल बनती है तो हो गया हमारा टू हर्ट्स। फिर इसी तरीके से यहाँ से यहाँ तक अगर हमारा एक सेकंड में तीन साइकिल बनती है तो वो हो गया हमारा थ्री हर्ट्स।
इसके जो कैलकुलेशन होते हैं फ्रिक्वेंसी के, उसी तरीके से समझा जाता है। अब इसमें देखिए क्या होगा कि अगर इस फ्रिक्वेंसी को आपको समझना है तो देखिए ऐसे समझिए, जैसे इसको खींचे और खींचे फिर छोड़े। अब इसमें इतना तेज़ ऐसे ऐसे कंपन हो रहा है, ये इसमें जो कंपन हो रहा है, कंपन को आपको जब इसको फील करेंगे तो इसमें क्या होगा कि एक बार जब ये ऊपर जाएगा तो देखिए जब ये ऊपर जा रहा है तो इसका जो ऐसे मान लीजिए ये ऊपर गया, अब ये नीचे की तरफ जब लचक होगा इसका नीचे आएगा, तो नीचे आएगा तो ये साइकिल जो बनेगी ऐसे। अब इसकी पूरी साइकिल जब इसको सीधा करिएगा तो ये तरीका है, और ये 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 इस मेथड को समझने के लिए। लेकिन आप जब इसको समझेंगे तो इसी तरीके से कि यानी जब ऊपर की तरफ जा रहा है तो ये साइकिल यहाँ यहाँ नीचे वाली जो है यहाँ पे आएगा तो ये हो जाएगा, फिर यहाँ बीच में गया या ये हो गया, फिर यहाँ पे जब ऊपर स्थित पे गया जितना फोर्स से फिर ये हो गया। इसी तरीके से कंप्लीट एक साइकिल हुआ। अभी ये एक साइकिल एक सेकंड में,
एक सेकंड में अगर एक साइकिल कंप्लीट होती है तो होगा हमारा एक सेकंड में यानी एक हर्ट्स।
तो ये हम ये हुआ इसका ऑसिलेटर फ्रिक्वेंसी जो होती है, किसी मान लीजिए सर्किट में ये अलग-अलग ऑसिलेटर, जैसे यहाँ पे इसका जो सिंबल होता है एक्सटेल जैसे लिखा हुआ है, तो ऐसे और भी लैंग्वेज हैं उसके हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। लेकिन आज आप इसको थोड़ा-थोड़ा समझें और मैं जो बता रहा हूँ उसे आप गहराई से देखें। जैसे किसी सीपीयू में देखिए लगा होता है तो वहाँ पे लिखा होता है एक्स टी सिंबल। अगर इसका रूप इस तरीके से भी हो सकता है, इसका रूप इस तरीके से हो सकता है। अब तो एस एम डी में और भी थोड़ा सा रूप चेंज करके आते हैं। इसके ऊपर एक स्टील बॉडी लगी होती है, तो यहाँ पर आप देखेंगे इसके साथ में एक पी एफ होते हैं, एक इस कॉर्नर पे, एक, एक जैसे यहाँ पे देखें ये पी एफ। कभी-कभी क्या होता है कि जब सर्किट हमारी कंप्लीट वर्क करता रहता है, अचानक बंद हो जाता है, तो उस समय हमारे डाउट कहाँ कहाँ जाते हैं। आपको ध्यान होगा कि ये फॉल्ट नहीं होता, इसको इतना अच्छा तरीके से परफेक्ट बनाया जाता है कि इसमें कोई ख़राबी नहीं होती। इसके इंटरनल कहीं 10% फॉल्टिंग मिलते हैं ये, लेकिन इसके फॉल्ट को क्लियर करने के लिए आपको बताएं, हमने जो देखा है ये इसके साथ में जो लगे पीएफ हैं, ध्यान दें इस पर, ये नहीं आपको लगेगा कि ये ही ख़राब है, लेकिन क्लियर करना पड़ेगा कि फॉल्ट ये है कि ये है, क्योंकि बहुत सारी सर्किटें जो है आपको मार्केट में स्क्रैप वाले की दुकान पे मिल जाएंगी, जहाँ पे उसमें कोई फॉल्ट ही नहीं है। अगर इस दोनों पीएफ को चेंज कर दें, अगर आपको जैसे संदेह है, क्योंकि संदेह में क्या है कि कभी-कभी ये अचानक वर्क करते करते शॉर्टिंग होंगे। अब ये सिरामिक फिल्टर हैं, तो अगर ज़रा सा भी शॉर्टिंग हुए तो इसके ऑसिलेटर को ये गड़बड़ कर देंगे, यानी इसकी फ्रिक्वेंसी फॉल्ट हुई। अब इनकी इसकी फ्रिक्वेंसी अगर ठीक से काम नहीं करेगा तो सारा सिस्टम जहां कोई डाटा है बस वही ब्रेक, यानी सेट बंद। अब उस समय हम गोल गोल घूमेंगे कि हमारा सप्लाई ड्रॉपिंग है या कहाँ पे फॉल्ट है, क्योंकि अचानक ये शॉर्ट होके कंटिन्यू शॉर्ट नहीं होते, लेकिन आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे। तो उस समय आपको देखना होगा उस स्थितियों में। और कभी-कभी क्या होता है, 2 दिन 3 दिन तक भी फॉल्ट नहीं आते, फिर अचानक कस्टमर ये बोलता है कि हमारा जो है चलने के बाद बंद हो जा रहा है। अब बंद होने पे हमारा दिमाग पावर सप्लाई पे जाएगा और सिस्टम में जो भी कंपोनेंट होंगे उस पे जाएगा, क्योंकि क्लियर नहीं है। तो ऐसे ऐसे आपको हर व्यक्ति इसमें जो भी वो है, हर व्यक्ति को इस चीज़ जानना चाहिए जो इससे रिलेटेड काम करता है इलेक्ट्रॉनिक्स से, कि इसमें देखिए अगर ज़रा सा भी प्रॉब्लम होगी, ये जो इसकी हेल्पिंग में कैपेसिटर लगा हुआ है, तो ये क्या होगा, फ्रीक्वेंसी इसकी डिस्टर्ब होगी। फ्रीक्वेंसी अगर डिस्टर्ब हुई तो हमारा सिस्टम बंद होगा। ये 100% सत्य है। हम इसका और एक्स्ट्रा जो नॉलेज है तो हम उसका नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। ये आप 10 मिनट का समझ लीजिए, अगर आपका आधा घंटा लगता है या 1 घंटा लगता है किसी टॉपिक पे, तो उसमें बहुत सारे आपके क्वेश्चन के आंसर मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्तों।